Hello dear students! We were discussing chapter Atomic Structure and topic was Quantum Number और बाटा, 4th quantum number होता है Spin Quantum Number Spin Quantum Number हमे किसके बारे हैं बताता है बाटा? It tells about spin of the electron कि orbital के हंदर electron clockwise घुम रहा है अपनी axis पे या फिर अपनी axis के ऊपर anti-clockwise घुम रहा है तो मैं बोल सकता हूं बाटा It tells about spin of electron on its own axis कि इन और बाइटल बेटा सब्सक्राइब कर लेते हैं कि एलेक्ट्रोन अगर क्लोगवाइज दारेक्शन में घूम रहा है तो उसके लिए स्पिन क्वांटम नुमर जिसको स्मॉल एससे रिप्रजेंट करते हैं उसकी वैलू प्लस हाफ है तो बेटा अगर एलेक्ट्रोन एं ब्साप क्लोगवाइज भूमेंगा तो उसके लिए माने साप हो दिया तो अपने अंपने आप से यह प्लस हाफ ! क्योंकि पेटाई यह जो डारेक्शन होती है क्लोक वाइज या फिले एंटी क्लोक वाइज यह उब्जर्वर की रिस्पेक्ट भी होती है आप लोग देखना अगर हम सामने से किजी चीज को क्लोक वाइज देखे और घूम कर उसके पिछे की साइड चले जाए छाएं तो हमें वह चीज एंटी रोड़िटी यहां से ते डेकने पर लोगवाइज है आगर मैं घूम कर उल्टा चला जो इसको इसको घुआता हाँ यह था फॉर्थ कॉंटर नूबर है कि ओके डियर स्टुडेंट्स नेक्स्ट भूपी किये आप बाउज प्रिंचिबल पीटा आप बाउज ने क्या बताया था कि जब भी हम और वाइटर्स में एलेक्ट्रों बहेंगे तो सबसे कम एनर्जी वाले और वाले उसके बाद और इस तरीके से बढ़ते हुए एनर्जी में में मुन को फिल करेंगे पहले कुंसा और बहा जाएगा जिसकी एनर्जी सबसे कम है तो मैं बहुत दक्ता में बेटा कि इलेक्ट्रोंस और फिल्ड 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 इन और बाइटल्स इनक्रीजंग ओर्डरोव अँर मैं में बात भूद की कौन से ऑर्वाट्ल की वाथ लूव मैंसे 5000 और कि सी और कि रूब होता है एन प्लस एल रूल तो प्लस एल ने क्या बताया कि जिस और वाइटल के लिए एन प्लस एल की विए कम होगी उसके एनरजी कम उसको पहले हम फिल करेंगे माल लेता हूं मेरे पास दो और वाइटल हैं एस एन टुट पी टास प्रसके लिए एंडिय वेल क्या होगी फोर और एस और वाइटल के लिए एल कितना होता है पिटा जीरो तो एन प्लस एल विलिकम फॉर टूपी यह बिटा इन इस इप्लोड टू कॉट्वल तू सामने लिखा हुआ है और वेटल पी और वाइटल के ल के लिए आया 2P के लिए कमाया तो मैं पहले किसको बरूंगा बैटर 2P को बाद में किसको बरूंगा 4S को दोनों में compare मैं इस तरीके से कर सकता हूं मैंने बुला बैटा ओर्वाइटल हैं मैं और्वाइटल हैं लोवर ऑन प्लस अल बैलू विल हैं लोवर एनर्जी विल हैं लोवर एनर्जी एंड फिल्ड फिस्ट बेटा उसकी एनरजी तो कम होगी और उसको हम पहले फिल्ड करेंगे जिसके लिए N प्रस L कम आई अब अगर कभी ऐसा हो जाए बेटा मान लोगे ने कम्पेर किया 4S को 3P के साथ तो पेटा 4S को 3P के साथ कम्पेर करूँ तो 4S के लिए N की वेल्यू क्या आई कि बेटा 4 and S के लिए L is equal to 0 3P के लिए N is equal to 3 and P के लिए L is equal to 1 तो पेटा N plus L will become 4 और 3P के लिए N plus L will become 4 दोनों के लिए N plus L की वेल्यू क्या आगी बेटा सेम आगी या फिर अगर मैं बात करूँ 5S की और 3D की पेटा इसके लिए N is equal to 5 और S के लिए L is equal to 0 तो N plus L will become 5 और 3D में बेटा N की लिए क्या होगी 3 और D के लिए L की तरह होता है बेटा 2 तो N plus L will become 3 plus 2 और 5 तो देखो बेटा 4S और 3P दोनों के लिए N plus L की तना आया चार्व 5S और 3D दोनों के लिए N plus L की तना आया बेटा 5 आप दोनों के इन दोनों में पहले कुन था बरा जाएगा तो अगर कभी N plus L की वेल्यू सेम आ जाए तो पहले किसको बनेंगे यह फिर्स्ट आइक्जांपल ही सहीट आगर कभी N plus L की वेल्यू सेम आजाए तो जिसके लिए N की वेल्यू कम होगी तो जिसके लिए N की वेल्यू कम होगी उसको हम पहले फिल करेंगे अब इसी तरीके से इसमें देखो बेटा दोनों के लिए N प्लस L सेम बट उसके n plus L is same is same for two orbitals, is same for two orbitals, then orbital having, having lower n value, is filled first, is filled first, जिसके N की वेल्यू कम होगी उसको हम पहले फिल करेंगे, बेटा, नेक्स्ट रूल है, हंड्स रूल of maximum spin multiplicity, और इसमें क्या बताएं बेटा, कि अगर मैं equal energy के orbitals को फिल करूआ, equal energy के orbitals को फिल करूआ, तो पहले उनमें single single electron मरे जाएंगे, उसके बाद bearing start होगी, जैसे माल लेता हो, बेटा, मेरे पास P के अंदर 3 orbital होते हैं, P के लिए, बेटा, L क value 1, और number of orbitals का formula 2L plus 1 is equal to 2 into 1 plus 1, कितने orbital लाएंगे, बेटा, 3, और D के अगर मैं बात करूँतो, बेटा, L क value क्या होते है, D के लिए, 2, number of orbitals will be 2L plus 1, it will be equal to 2 into 2 plus 1, that will become 5, तो बेटा, P orbital में कितने, P सबसेर में कितने orbital लाएं, 3, और उनके बार सबसेर क्या होगी, पेटा, 1Px, 1Py, 1Pz, यहां में पहले डिस्दस क्या था, अब देखो, मेटा, इस कैनर मुझे अगर 3 electron भरने है, P orbitals में, P3 configuration में, अगर मैं लिखना चाहूं, तो, और 3 orbitals की energy same है, because they glow to same sub cell, P sub cell, अब देखो, मेटा, 3 electrons को भरने का एक तरीका यह है मेरे प सब्सक्राइब, पहले उनमें single single electron आएंगे, उसके बाद pairing start होगी, अगर मुझे P4 लिखना है, तो जो fourth electron है, वो यहां आएगा, लेकिन जब तक सब के अंदर एक एक electron ना आ जाए, तक तक हम उनको single single e-fill करेगे, मतलब P3 configuration सही है, यह और रुपत वाली क्या है गलत, अगर म मुझे जिसे माल लेता हूँ, B5 fill करना है या फिर D7 fill करना है, तो पेटे, D के अंदर कितने orbital होते हैं, पांच orbital है, हमने उनके बारे में पढ़े हैं, उनके नाम भी पढ़े हैं और उनकी, फिर भी, तो options है मेरे पास, एक, दो, तीन, चार, पांच है, साथ, इस तरीके से फिल कर देता हूँ, मैं साथ elektrons को, या फिर मैंने रूल को क्या बता है, पेटा, हंस rule of maximum multiplicity क्या करता है, कि पहले सभी और बाइटल्स को, इसके बाद, पेरिंग स्टार्ट हम लोग करेंगे, तो बेटा, उपर वाली कंफिरेशन गाद, अकोर्डिंग निचे वाली करेक्ट, और बेटा, एक और बाइटल में जो एक एर उपर की तरफ, दूसरी एरो निचे की तरफ दिखाई, इसका मतलब क्या है, बेटा, एक की इसका मतलब क्या है, तो उसी और बाइटल का दूसरा एक तो यह अपोजिट स्पिन्स को दर्खा रहा है, इस वन इलेक्रों इस रोटेटिंग क्लोग वाइज, रोटेट एंटिक लोग वाइज, तो हांड सूरों मैक्सिमम मल्टिक्लिशिटी ने क्या बता है, बेटा, कि Degmenterate Orbita, पहली बात ही जो टर्म है DeGenerate, ये कांपी इंपोर्टैंट है, De Shame aqueles पहली बात हैं पर होते हैं तहोते तब से एनटर गिश्ममेंगे, जिंके आपने वेटा, एक की यह वाइज अठोर की स्टेमेट हो भी चलते हैं में वूट, इसने क्या बोला कि, Dealer-घेजममेट आर फस्त इर फस्ति इंग फिल्डियर फिल्डियर फिल्ड उल्क्तों निया थेड्डियर बिफ जिए पहले था बिफ बीघ्डियर गधर सिंगर इंग अजय आये तो एंग में मतलब सकते हैं इसके क्या मतलब है इसको Fukushima को मतलब मतलब है इसके ऊला है उसने जब मैद सेसल के लिए maximum आ जाए तो वह कि लोवेस्ट अनर्जी होगी और मॉस्ट स्टेबल फोम होगी मतलब कि उसने क्या गोला था वेटा कि वैं वैं स्पिन मर्टिप्लिशिटी वैं स्पिन मर्टिप्लिशिटी इज मैक्सिमों wait us have lowest possible energy lowest possible energy and maximum stability and मैक्सिमम मतलब कि जब स्पिन मैक्सिमम हो जाए उस ताइम पर एनरजी सबसे कम होगी या फिर स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा पेटा इस बात का मतलब आप रूप समझो कि इस पिन मैक्सिमम से क्या मतलब है अब आप देखो पेटा माल लेकाँ मेरे पास एक बार एक बार एक रखोनी कंफिग्रेशन पी त्री मैंने एलेक्ट्रों तो फिल कर दिया इस तरी के से वान टू थ्री को पहले एलेक्ट्रों के लेगर स्पिन परस हाफ है तो उसी और बाटल में दूसरे एलेक्ट्रों की स्पिन क्या होगी बैटा माइनस हाफ प्यूंकि एक को उपर की तरफ दिखा रखा रहा है एक को नीचे मतलब कि एक अगर कलोगवाईस घुम रहा है दो इलेक्ट्रोंस बेटा होंगे उनकी स्पिन हमें सापोजित होगी एक प्लस हाफ दूसरा माइनस हाफ और बेटा नेक्स्ट वाले के लिए स्प्रीन उपर की तरफ दिखा रहा है मतलब प्लस हाफ तिन्नों के लिए एकर मैं स्पिन्स को जोड़ दूं तो ऐस क्या है का बेटा प्लस हाफ माइनस हाफ और बेटा स्क्रीन मुल्टिप्लिशिटी का फॉर्मूला होता है तूस प्लस वन इत्विल इक्वल टू इन्टू 1 बाइटू प्लस वन बाइट विल इक्वल टू तू अगर मैं पी त्री कंफिग्रेशन को दिखा हूं इस तरीके से एक दो तीन सबको सिंगे लिए फिल्ड कर दिया मोड के लिए अगर पहले के लिए प्लस हाफ दूसरे के लिए प्लस हाफ थार्ट के लिए क्या होगा प्लस हाफ तो प्लस हाफ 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 प्लस तो spin multiplicity का formula क्या होता है बेटा, 2 into total spin plus 1, it will be equal to 2 into 3 by 2, plus 1 that will be equal to 4, आपको देख सकते हो बेटा, spin multiplicity जादा कौन से case में आई है, जब हमने singly fill किया है, एक सब्सक्राइट को हमने पहले pairing करें, तो जब spin multiplicity जाता आ जाए है, maximum आ जाए, वो configuration जादा stable, तो मतलब मुझे P3 अगर fill क करूँ ना, और अगर तब भी electrons बच जाए, तो फिर मैं pairing start करूँ ना, जैसे यहाँ पे तो 3 electrons भरे गए, लेकिन अगर किसी में पूच लेए P4, तो बेटा, P4 में मैं पहले 3 electrons को सिंग्रेज की तो चोथे electron के लिए option नहीं है, तो उसको pairing कर वाँँगा, तो बेटा, next rule is police exclusion principle, और इसने क्या बताया, कि अगर एक orbital के अगर दो electrons होगी, एक अगर clockwise घूमेगा, दूसरा का कैसे घूमेगा बेटा, anti-clockwise, दोनों के लिए spin क्या होगी बेटा, opposite होगी, तो police exclusion principle ने बताया, कि two electrons, two electrons in same orbital, have equal and opposite, बेटा magnitude तो दोनोंगा, same होगा, और sign कैसा होगी, बेटा, opposite, have equal and opposite spin, मतलब अगर एक orbital में दो electron है, एक अगर clockwise घूमेगा, तो दूसरा आपने आप कैसे घूमेगा बेटा, anti-clockwise, अपनी खुद की axis कर उपर गी, एक clockwise वाले के लिए, अगर मैंने spin को वोला, plus half, तो anti-clockwise वाले के लिए spin क्या होगी बेटा, minus half, अब clockwise वाले के लिए प्लस half है, तो anti-clockwise वाले के लिए minus half, एसा भी हो सकता है कि मैं clockwise वाले के लिए minus half, और anti-clockwise वाले के लिए, प्लस half, पर अगर same orbital में यह तो दोनों के लिए spin क्या होगी बेटा, opposite होगी, तो यह था police exclusion principle, पेटा, police exclusion principle की एक और statement है, same मतला बदोन होगा, उसने क्या बोला है, second statement के हिसाब से, कि atom के अंजर किनी भी दो electrons के लिए, चारो quantum numbers की value same नहीं हो सकती, कहीं न, कहीं तो difference आएगा ही, आएगा, मतला चीज में बोला, for two electrons, for two electrons in an atom, एक atom के दो electrons के लिए, all four quantum numbers can not be same, all four quantum numbers can not be same, मतलब माल लेकता हूं कि मेरे पास दो electrons है, जिनके लिए बेटा, cell same है, पेटा, उनके N की value same, बोलो, उनका sub cell भी same है, बेटा, तो sub cell same मतलब उनके किसकी value same होगी, बेटा, L is same, और हमने बोला कि दोनों एक ही और बाइटी के अंदर है, अगर उनका orbital same है, मतलब उनकी किसकी value same है, बेटा, ML, लेकिन बेटा, अगर एक ही orbital में दोनों electrons हैं, तो उनके लिए, अगर एक के लिए spin, plus half होगी, तो दूसरे के लिए spin क्या होगी, बेटा, minus half, ये fix है, तो मतलब कही ना कहीं चाके difference आहीं जाएगा, किनी भी तो electrons के लिए 4 पांटर नमर same कभी नहीं होगी, या तो उनके cell में difference होगा, अगर cell different नहीं होगे, तो सब cell में difference होगा, सब cell में difference होगा, तो orbital अलग-अलग होगी, और अगर orbital भी same है, तो उनका spin में opposite होगे ही होगे, एक अकी spin अगर plus half, दूसरे की, minus half, next topic is electronic configuration, किस तरीके से orbitals के अंदर electrons fill किये जाएं, बेटा देखो, यह जो मैंने diagram बनाया है, किस basis में बनाया है बेटा, यह सारे orbitals से, देखो, सबसे पहले 1, पहले cell के अंदर कौन-कौन से orbital होगे बेटा, शिर्फ S होगा, आपको पता है बेटा, जब n की value 1 होगी, तो उस S के लिए, और जब मैं second cell की बार करूँना, तो बेटा, second cell में, देखो, n is equal to 2, second cell के लिए n की value क्या होती है, 2, तो l क्या-क्या हो सकता है, बेटा, 0 और 1, 2 से एक कम तक, n-1 तक जाती है हमारी value, हमने last video में देखा न, तो बेटा, l की value 0 मतलब S, और l की value 1 मतलब P, तो बेट लेकिन अगर 2 होता, तो क्या होता है, बेटा, d, लेकिन if n is equal to 2, तो l की value 2 नहीं हो सकती है, अब next, l is equal to, अगर मैं बात कुनू 3, तो उसमें l की value क्या होंगी, 0, 1 and 2, 3 से एक पहले ता, तो अगर l is equal to 0 आ गया, तो इसका मतलब S, 1 आ गया, मतलब P and 2 आ गया, d, मतलब third cell में S भी होगा, PV होगा, D भी होगा, लेकिन F नहीं होगा, इसी तरीके से fourth cell में क्या होगा, वेटा, F आ जाएगा, तो इस तरीके से first cell में P, D, F नहीं होते, second cell में D और F, third cell में F नहीं होते, F से आगे पढ़ने की हमें जुरूर नहीं है, अब ये सारे के सारे possible orbits में लिखती है जब S की, S है तो L is equal to 0, P है तो L is equal to 1, और B है तो L is equal to 2, and F L is equal to 3, तेखो पीटा, अब मैं बहुत हुआ कि कौन से और मैंटल को पहले हम लोग फिल करेंगे, तो N प्लस L रुग लगाते हैं, जिसके लिए N प्लस L की value कम आएगी, उसको हम पहले फिल करेंगे, तो पीटा, मतलब 1S के लिए, N की value 1S की 0, तो N plus L will be equal to 1, 2S के लिए, N is equal to 2 plus 0, मतलब 2, 2P के लिए, 2 plus L is equal to 1, 2 plus 1 is equal to 3, 3 plus 0, 3, 3 plus 1, 4, तो देखो पीटा, पहले किसको फिल करेंगे, जिसके लिए N plus L कम आया हो, N plus L कम आया हो, मतलब 1 आया है, तो सब से पहले हम किसको बहेंगे, पेटा 1S को, और, उसके बाद हम किसको बहेंगे, पेटा, जिसके लिए N plus L की value 2I हो, मतलब किसको बहेंगे, पेटा, 2S को, इसको अब एक ट्रिक्की तरह है, याँद कर लो, इस तरीकी से लिखो, और फिर उसके बाद 3 वाले को बहेंगे, देखो बेटा, N plus L के लिए, यहां पे 3 आई है, और यहां पर भी क्या आई है, पेटा, 3, लेकिन जब दोनों के लिए same आजा है, यहां पहले किसको बहते हैं, जिसके लिए N की value काउंट थी, यहां पे N 2 है, यहां पे N की आई है, पेटा, 3, तो पहले कोन सा बाद आजाएगा दूमना में से, यह वाला, तो इस त इसको आप ट्रिक की तरह याज कर सकते होगी, अगर आपको याज करना है कि पहले एलेक्रों कैसे बरी जाएंगे, तो हम पहले एरो के यहां से start करेंगे, end तक महुचेंगे, फिर उसके बाद next error से यहां से start करेंगे, end तक महुचेंगे, next error पे यहां से start करेंगे, end तक महु अब अगर एलेक्ट्रोनीक कन्फिक्रेस्ट मुझे लिखनी है अच्छा एक बात और एस और बाइटल में किकने एलेक्ट्रोन वरे जाएंगे बिटा नंबर ओफ एलेक्ट्रोन का फर्मुला होता है 2 इन्टू 12 प्लस 1 तो पैटा s और बाइटल नेकर अन्ददे को एक योर बाइटल होता है एलेक्ट्रोन अच्छा न्हिक वरे जाएंगे यह अस्चाल और अगर मैंदी की बात करूं तो इलेक्ट्रोन लात कूरी यह लिए क्ट्रोन चत्रून इसमें 10 आएगे, इसी तरीके से F में कितने हैं जाएंगे, 14 एलेक्ट्रोंस आएगे, अब सब हमारे सामने किलियर है, अगर मुझे लिखनी है बेटा, माल लेता हूं, Oxygen की एलेक्ट्रोंनी कन्सिक्रेशन, Oxygen का Atomic No. कितना होता है बेटा, 8, मतलब इसमें 8 जाओंगे बेटा इलेक्ट्रोंस होंगी, तो अगर इलेक्ट्रोंनी कन्सिक्रेशन लिखनी है, पहले यहां से मैं स्टार्ट करोना, 1S से, और 1S के इंतर कितने इलेक्ट्रोंस आएंगे, बेटा, S में आते हैं, 2 इलेक्ट्रोंस, 1S के बाद यहां से आया, arrow खतम, next arrow पहुँचेंगे, 2S, ब प्लाइन, 2P में कितने एलेक्ट्रोंस आए हैंगे, पैट एलेक्ट्रोंस कितने आ सकते हैं, 6, लेकिन हमारे पास यहां में कितने एलेक्ट्रोंस हैं, न्हीं हिख है, बेटा, पैट्बे, जब नियोन को बढ़ेंगे पहले 1S में तो फिर 2S में दो और उसमें चार एलेक्ट्रोन आगए 6 बच गए बेटा और 2P में कितने आज जाएंगे बेटा तो इस तरी किसे नियोन की कंफिगरेशन भी क्या होगी बेटा आगी हमारे पास देखो बेटा अब एक कम होती है नोबल ग बॉल सक्ता में क्या होते है एलीमेंस है एविए लास्ट संचल पी संबसे लास्ट संट है पी एंड इट इस अप्लेटली फिल्ड एंड इस एंड इस अप्लेटली फिल्ड कि जिन एलिमेट्स में लाज्ट सब्सेल क्या है पिटा पूरा बराव उसमें पूरे च्छाई एक्ट्रों आई ऐसी इसकी भी आजाए उसका हम क्या बोल देंगे पेटा नोबल गैस पेटा अब एक और एक्जाम्पल हम लोग लेकि देखते हैं एलेक्ट्रों नीक कन्फिग्रेशन का माल लेक्ता हूं मुझे जीन्क की एलेक्ट्रों नीक कन्फिग्रेशन लिखनी है अटोमिक नमबरी 30 तो देखो बेटा यहां से स्टार्ट करेंगे अब तीज एलेक्ट्रों बरने हैं सबसे पहले वन एस में आएंगे कितने एलेक्ट्रों बेटा दो तुएस में भी दो उसके बाद बेटा टुएस संब्रेश कमहिर नेक्शहां में अगा प्रिक्व स्छिट्र ग्ल ness effort में घरेगे के ब्ढ़ेंगे भी ऐगा साथ में यहां तक हमारी तीस एलेक्ट्रोंस आ गए तो यह जिंक की लेक्ट्रों निक नसीदेशन में लिख दिए पेटा अब कुछ एक्सेप्शन भी आती है इस रूल से मान लेक्टाव मुझे क्रोमियम की लेक्ट्रों निक लिखने है डिए क्रोम निक नंबर क्या होता है तो इन टीफोर तो देखो पेटा क्रोमियम की असरी को इसके शांब से दुबारास एक बाद 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 उसके बाद क्या आएगा बेटा 4s2 & 3d4 अब देखो बेटा यहां फिर में बाद कुरूर कोपर की है कोपर क्या नमर कितना होता है बेटा 29 तो कोपर की कंफिर्मेशन आगर मैं लिखना चाहूं जब इसी कोपर कुना देते हैं कि 3d9 देखो बेटा यहां पर एक्सेप्शन क्या है कोपर का लगान नमर 24 तो अगर एक इलेक्ट्रों मैं ऐससे हटा दो पिछा हो गया डी में आगे कितने एलेक्ट्रों तस पीवर कोन सा के इस में ड़ीटली फील्ड बन गया नहीं बन गया ब्यूंड दिक्ट्रूंड तो क्या हो जाता है तो यह कर्फिग्रेशन क्या है बेटा कि अगर ऐसे में दुबारा से एक एलेक्ट्रोन आज जाए और इसका एक रेक्ट्न उपके कहा चला जाए बेटा तो यह क्या हो जाए वेको डी में दस इलेक्ट्रोन आ सकते हैं अब इसमें कितने आगई आगे आगे दस से आदे पांच यह क्या है हाफ तो जब भी स से डी में इलेक्ट्रोन में ट्रांसपर करूँ किस तरिक्के से की डी या तो तो कम्प्लीट्री फिल बन अब जाए या क्या आज आए वेटा हाफ फिल्ड बन जाए तो यह स्टेबल कंफिग्रेशन बनेगी दुबारा परता हुँ जब भी मैं S से D में इलेक्ट्रोन ट्रांस्पर करूं इस तरीके से कि D या तो completely filled बन जाए या क्या बन जाए बेटा half filled तो configuration जादा stable बनेगी मतलब मैं बोल सकता हो बेटा कि जब electronic configuration या तो completely filled हो या फिर half filled electronic configuration हो और सबसे कम इनको छोड़के बागी सभी configuration तो यह तो पहली बात होगी और दूसरी बात बेटा मैं बोल सकता हूं कि S से D में electron कब चला था है इसके सिर्फ S और D का ही हमें लगाना है आगे हमें नहीं सोचना है कि जब हाईयर elements पर जाएंगे तो configuration में काफी ज़्यादा disorders आएंगे उनको हमें नहीं पढ़ना है हमें फिर S और D तक ही मतलब रखना है ज्यादा निच्छे वाले elements पर focus नहीं करना है तो बेटा देखो जब भी S से D में इलेक्ट्रोन हम लोग भेजेंगे पिछे वाले S से नेक्स्ट वाले D में इस तरीके से कि या तो D completely fill हो जाए या फिर D half fill हो जाए तो configuration ज़्यादा श्टिकर लोगी तो मैं बोल जगता हम बेटा वैन इलेक्ट्रोन इस ट्रांसफर्ड फ्रोम S तो D then and S becomes sorry and D becomes D becomes completely filled और half filled it is more stable यह configuration क्या हो जाएगी बेटा जादा श्टिकर तो इसको 4s2 3d9 लिखने की बजाए हम लोग क्या लिखेंगे बेटा इसको 3d10 and 4s1 यह सही configuration है यहाफ फिल्ड और फुली फिल्ड वाले के अंदर completely फिल्ड वाले के अंदर exceptions होती है अब अगर क्योशन आ जाए कि तो हाफ फिल्ड या कम्प्लीटली फिल्ड है वह ज्यादा स्टेबल क्यों है तो आप बोल सकते हैं कि बिल्कुल सेम कंसिगरेशना की दो दो इलेक्ट्रों सब में है सब में एक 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 एलेक्ट्रोंज तो पहली बाद को यह हैं यहाँ प्राइब अधिक ट्रॉम यह एक सब्सक्राइब है एक चेंज एनरजी एक सब्सक्राइब होती हैं यह सब्सक्राइब बिटा एक्सचेंज एनर्जी बहर हें जतंव जतने जता होगी तना ही हमारा एलिबंट जाता स्टेपल होगा व्यक्षा हुआ पॉल होँ दिस्ट नगें जत्म पॉइंट पॉएटो हुआ एक्सचेंज एनर्जी रिलिए कि इस हैं मैक्सीमुम है या तो क्या करें ओस्लीह अलेसे बाद प्टाडिंद आ pineapple कस्पाद करें क्षेट right return प्मार्द म devil मेरे पास हां अ हो अ और है और लेक्टड पर यहां पर आए इंदेश पंकária को क्योंकि दोनों की स्पिन क्या है बिल्कुल सेम है तो क्या तो फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा यह एक्सचेंज की एनर्जी में कोई फरक ना पड़े वो स्टेमिलिटी प्रोवाइड करता है तो जब हाफ फिल्ड हो जाए गन्फिक्रेशन तो मैक्सिमम पेर्फ बन सकते ह है एक्सचेंज अनर्जी के एक्सचेंज होने के अगbus चाहरत बन सकते हैं सबसे बाकिसे बानेगे हे और इस से कमकिसा बनेंग नियुक्त है किस्पिल्कुल से हैं उनको आम एक उसरे कीInt चाहिए, घर सिर हों है क्योंकि इन दोनों की spin से में कोई फरक नहीं पढ़ रहा है कि कौन सा एलेक्टम कहां पर आ रहा है तो यहां पर जो है एनरजी में हमें इस टीवला जिसने मिला उसको बोलेंगे एक्सचेंज एनरजी तो मैक्सिमम पेस बनेंगे फुली फिल में उसके बाद हाफ फिल में